कि नरेंद्र मोदी जी से डरिये अगर नरेंद्र मोदी जी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे यह 400 पार क्यों चाहते है इनकी मंशा क्या है और यह कही जा रही है इसमें बहुत सीधी तरह से आप से पूछ रहा हूं कही जा रही है कि अगर इस बार प्रधान मंत्री बने और भी जादा ताकतवर प्रधान मंत्री बने तो ये संविधान को बदल देंगे अम बेट के जो प्रधान मंत्री ची आपके हर कारे पर सवाल उठाये जाते हैं एक अभी आपने राम भगवांश्री राम की बात कही वैसे हमारे संविधान में भी राम राज्य का एक चित्र है वहाँ पर राम सीता लक्षमन का चित्र है नंदलाल बोस जी ने शायद वो चित्र बनाई है और आज कहा जाता है कि नरेंदर मोदी जी से डरिये अगर नरेंदर मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे ये 400 पार क्यों चाहते है इनकी म सम्विदान को बदल देंगे और आपने कहा है कि ये कोई तो कोई बदल नहीं सकता अंबेटकर जी के सम्विदान को मगर इस सवाल इतना उठ रहा है प्रधानमंत्री जी मैं चाहता था इस इंटर्वी में थोड़ी विस्तरित तोड़ से आप अपने पॉइंटर कूँ कर जरूर का हुगा जहां तक 400 का सवाल है 2019 से 2024 मेरे पांच जो सदन्व संख्याबल है बीजेपी का एंडिये का और एंडिये प्लस का वो करीब करीब 400 है एफेक्टिव मेजोरिटी ऑल्रेडी आज जो वरत्मानवे पार्लामेंट चल रही है उस पार्लामेंट में हम और्रेड है करीब हम 360 आणिए हैं और हम आंदर मदद करता रहा में उरिशा मदद करता रहा और पांचो साल मदद की है यह नंबर 400 हो ही जाता है तो चार सो होता है तो इस चुना में 400 पार करने का लग्स कोई तहीं नहीं करेंगा गया अगर में 400 पर हूं तो मैं मेरे कारिकरता को मोटिवेट करने के लिए 400 पर की बार नहीं करूंआ क्या है और यह जनता से आया जी दरसल विशें जनता से आया दूसरी बार कि संविधान का जहां तक सवाल है मैं सदन में संविधान दिवस मनाने के लिए प्रस्थाव लेक्ट आया किसने विरुख किया कॉंग्रेस पार्टी के स्वयम खरगी जी ने खड़े करके भाशन किया कि संविधान दिवस की क्या अजिर होता है संविधान के प्रती देश के लोगों की स्रध्या बनाने के लिए जैसे आज भी रामायन महाबारत के कठा केतन होते हैं हर पीड़ी को ट्रांस्मिट होता जाता है संविधान को भी उसी भाव से हमें स्रद्धा भाव से लोगों को देखने की आदर डालनी चाहिए यह आपनों मेरे लिए समिधान वोगों चीज है जब 30 साहते समेधा के तब मैंने भाव सचाथ को कहा था पाड़े जब has top a भाव साजाया था और मैं खूद हाथी के पैरों के पार पैदल चलता था क्यों स्मूच्भान के प्रति मेरा समरपन गया मैं प्राद मत्रत के लिए मेरी पार्टिय मुझे नेता चुना तो मैंने पहले मरा सफस्विधान के सामने तब जाकर मैंने पट का ग्रहण करता है तो एक तो यह मेरा पत्ष हो गयाए दूसरा कॉंग्रेसे वगरें क्या किया है देशकान समिधान बनने के बाद सबसे पहले उस पर हम्राकिया हुए उस पर पिजिकल समिधान का जो शारीर करचना थी ननलाल बोश के चित्रों के साथ और वो चित्र चित्र नहीं थी उसमें एक मैसेज था कि हजारों साल की संस्कुर्थी का एक नई कड़ी हमारा संविधार और इसलिए उन्होंने हजारों साली संस्कुर्थी घटनाओं को जोड़ते हुई पेंटिंग बनाए थे बहुत सोच करके संविधान की बॉड़ी बनाए गई थे आत्मा की बात मैं करता हूं बॉड़ी की बात करता हूं इस चित्र मामुली चीज़ नहीं थी चित्र राम का था कर्ष्णा का नहीं उसमें हमारे देश के गंडराज्यों की चरथा है चित्रों में जी एनने पूरी तरह सांस्क हमला किया कि दूसरा उन्होंने स्वब आत्मा पर हमला किया पहला बॉडी फेज् pest पर कैसे किया भारत के संविदान का सबसे पहला जो सुधारा किया है पंडित नहरु जी ने débाओ उस में इमेंट्मिंट किया ह। इस पर इस ट्रिक्शनी का मतलब उसकी आत्マ पर पहली चोट जो अपने आपको दुनिया में डेमोक्रसी की बाते करते लोग उन्हों ने की तो पहले शरीर से समिधान को खतम किया फिर समिधान के आत्मा को अब वो समिधान की भावना पर हमला कर रहे हैं समिधान की भावना है हमारे देश के सो से ज्यादा बार 356 का उप्योग करके किना कारण सरकारे तोड़ दी गई उस समिधान की भावना पर कुठारा अगा था फिर इमर्जन से लाए उन्होंने समिधान को पुरी तरा यह एक बेस्ट पेपर बॉक्स में डाल दिया यह हाल कर दिया यहाने सामाने मानवी के लिए अब यह फिर से समिधान समाप्त करने का खेल गेल रहे हैं मैंनोरिटी गार अब आपने देखाओ जो जो पड़े शांतीर पीट पोक्रेटर होते हैं शांतीर पीट पोटर हो बड़े चालाग होते हो क्या करते हैं मानवी जे बस में चड़ गए और किसे का बटवा चुरा बटवा चुरा करके खुद रख देंगे फिर एक और लड़का दोड़े गा यह चौर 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 मेरा बटवा गया है और लोग भी देखेंगे तो जिसका ओरिजिनल गया वो भी देखें मेरा बटवा गया है और फिर एक दोड़ता है जिसने चुराए वो तो यहां घड़ा है साथ में घड़ा है चोरा है और जो निर्तों थे भाग रहा है क्यों चाला की है इन लोगों ने मैं इनको पिक पॉकट है नहीं कह रहा हूं जो चोटे सब्द किसी के लिए उप्योग नहीं करता हूं लेकिन मैं उदान इकले समझाता हूं की वो अपना खेल खिले लिए उना चिलाना शुरू कर लिया मोदी समीदान सब्सक्राइब करेकाaktu सब्सक्राइब करना चाहते हैं इन्हों ने के नाम का खेल खेलने के लिए खूद हो करके समयदान बदलना चाहते हैं इसलिए चिलाहट सब्सक्राइब करना चाहते हैं और जो संविधान के आत्मा पर आखरी किल होगा हो वह आखरी बार होगा संविधान के आत्मा पर संविधान सभाने जब चर्चा की महिनों तक चर्चा की और उसमें पंडिक नहरु जैसे लोगों को छोड़ दीजे बागी सब सनाते नहीं से को श्याफ है और सम्ने गिथान की भावना थी शभर क क्यों क्यान हम की सब्सक्राइब कि जर्म के दर्म के आधर और मारत देशमें नहीं दे सकते धर्म ढवान जर्म चुका झुका था जी मोबुawan हमें हीकी जरुत नहीं सेंवात सेकुलर होके चलना चाहिए यह सेकुलरिजम पर भी बार कर रहे हैं जब धर्म के आधार पर आप अरक्षन कर रहे हो तो आप सेकुलरिजम पर बार कर रहे हो और इसलिए देश चिंतित है